हाय गाइस, आप लोग सब MAJBURI का सेकंड पार्ट बोल रहे हो, तो मैं सेकंड पार्ट का ना थोड़ा सम अप करके आप लोग को सुना रही हूँ, ठीक है? तो अच्छे से सुन लो, खत्म हो जाएगा आप लोग का एकदम फटाफट। बीस दिन बाद जब बहू ने अपनी माँ के घर प्रस्थान किया तो बेटू ने ना जिद की और ना ही रोया। यहाँ कोई बंधन नहीं, कोई अंकुश नहीं। बेटू को बहुत बड़ा अच्छा लगा, माने बड़ा अच्छा लगा था। बहू के जाने के बाद अम्मा ने निश्चिंता की सांस ली कि अब बेटू उन्हीं के पास रहेगा। माने वो छोड़ के चली गई, वो प्रेग्नेंट हो गई थी ना, तो वो बोली थी आपके पास रहेगा, तो वो बच्चे को भी क्या की, माँ के पास छोड़ के, माने बूढ़ी दादी के पास छोड़ के अपने पीयर चली। महीने बीतते बीतते खबर आई कि बहू का दूसरा बेटा हुआ। अम्मा की छाती पर से जैसे बोझ हट गया, होता ना कि बेटा हो गया, अब उसको पता था बेटू को अम्मा छीन के नहीं लेकर जाए। उस दिन अम्मा के मन में भावना घर कर गई कि बेटू अब मेरा ही है, माने अम्मा के मन में आ गया बेटू किसका है, मेरा। रामेश्वर के जाते समय अम्मा फूट फूट कर रोई, बेटा अब जा रहे तो रोएगी ना। आँसू भरी आँखों से वे रामेश्वर की टांगों को तब तक देखती रही जब तक वह आँखों से ओझल नहीं हो गया। उसके बाद उन्हें बेटू को कस कर अपनी छाती से लगा लिया, क्योंकि अब उनका बेटा कौन हो गया, बेटू। रमा बेटू को देखने एक साल बाद आई, रामेश्वर नहीं आया। पहली बार कौन आया, सिर्फ बहू आई अपने बेटे को देखने। बेटू को देखकर रमा का माथा ठनक गया। वो जो जो देखी ना गाइस कि जिद्दी हो गया है, खाना वो सिर्फ दादी माँ के हाथ से खाता है, सारा दिन जंक फूड खाता है, चढ़ता रहता है, दादी माँ की दोनों अंगूठे पकड़कर ही सोता है, सारा दिन दादी माँ का धोती का पल्ला पकड़ के पीछे पीछे घूमता है, शाम को गली मोहल्ले के गंदे बच्चे, रमा को क्या लग रहा है गंदे बच्चों के साथ खेलता है ऐसे करके। फिर फेरी वाला आता है, फेरी वाले माने कोई सामान वामान बेचने आता है तो उसके पीछे लगता है, अपनी जिद पूरी करवाने के लिए मचल मचल कर सारा घर उठाते हैं। आखिर रमा को जबान खोलनी पड़ी, अम्मा अपने तो बस इसे बिगाड़ कर धूल कर दिए, इस तरह कैसे चलेगा। अम्मा ने समझाया बचपन में कौन जिद्दी नहीं होता है, रामेश्वर भी था, समय आने पर ये ठीक हो जाएगा। रमा बेटू को अपने साथ ले जाना चाहती थी पर पप्पू छोटा था, तो अम्मा इस बार लेकर, ये जो बहू है इस बार नहीं लेकर गई क्योंकि पप्पू छोटा था। अब बंबई पहुंचकर रमा ने अम्मा को पत्र लिखा। जैसे ही बेटू चार साल का हुआ, कितने साल का, चार साल का, रमा ने अम्मा को एक पत्र लिखा कि बेटू को किसी नर्सरी स्कूल में भर्ती करवा दो, कम से कम कुछ तमीज तो सीखेगा। अम्मा बहू की चिट्ठियां की उपेक्षा कर देती, उपेक्षा माने बुराई, निंदा कर देती कि नहीं जो बहू है वो तो पागल होगी, इतना छोटा बच्चा स्कूल कैसे जाएगा। अब दो साल बाद फिर रमा और रामेश्वर अपनी तीन साल के पप्पू को लेकर आए। दो साल बाद आए, अब दोनों आए तीन साल का पप्पू को लेकर। पप्पू अंग्रेजी का छोटी छोटी कविता बोलता, बड़े अदब से सब कुछ करता, परंतु जो अपना बेटू है, बड़ा बेटा, उसमें कोई चेंजेस नहीं, परिवर्तन नहीं। रमा ने रामेश्वर से कहा कि जैसे भी वो बेटू को अपने साथ ले जाना है। रामेश्वर ना पत्नी की बात टाल सका और ना अम्मा को दुखी करना चाहता था। रामेश्वर धर्म संकट में था, उसने सारी बात रमा पर छोड़ दी कि तुम जानो माँ जानो।
अम्मा ने रमा का निर्णय सुना कि वह बेटू को अपने साथ ले जाना चाहती है तो वह आश्चर्य से बोली, मेरे बिना एक पल भी तो नहीं रहता, एक एक मुझसे दूर कैसे रहेगा? माने अम्मा भी बोली, बेटू मेरे बिना दूर नहीं रह सकते है। अंत में उसकी पढ़ाई के ध्यान में रखते हुए अम्मा बोली, ले जा अपने बेटू को। रमा औषधालय माने मेडिकल जो शॉप है कि एकमात्र नौकर और दोनों बच्चों को लेकर अपनी माँ के यहाँ चली गई। रमा कौन? बहू अपने मायके गई इस बार दोनों बच्चा को लेकर और एक नौकर को लेकर। अम्मा अकेली थी, मोहल्ले की औरतें उनसे बेटू के बारे में पूछती तो अम्मा अपने दर्द को छिपा के बोलती, मैंने ही कहा था बेटू को ले जा, अब पप्पू बड़ा हो गया शाम को गुब्बारे वाला आया, बुढ़िया के बाल वाला आया, मिठिया मिठाई के खिलौने बेचने वाला आया। तो अम्मा सबको बोली, जाओ भाई आज तुम्हारा ग्राहक माने कस्टमर नहीं है, यहाँ मत आया, कोई तुम्हारी चीज नहीं खरीदेगा। उनका मन सुबक उठा। तीसरे दिन रमा के साथ गया नौकर लौट आया और उसने बताया कि दादी अम्मा को याद करते करते बेटू तो रो रहा है, उसको बुखार हो गया, रमा के हाथ से ना खाता है ना दवाई पीता। अम्मा तुरंत बेटू को लेने चली गई और तीसरे दिन थर्ड डे बेटू को लेकर आ गई। एक साल उन्होंने इसी प्रकार निकाल दिया। रमा जब बंबई तो आई तो बेटू का वही रवैया था सेम। इस बार फिर दादी अम्मा को रुलाकर बेटू को लेकर वह बंबई चली गई। रमा के मना करने पर भी अम्मा ने शिब्बू को साथ में भेज दिया। शिब्बू कौन? नौकर। तो अम्मा बोली नहीं नहीं नौकर तू जा, अगर वो रोएगा तो ले आना। तो अब सब लोग चले गए, बेटू चला गया बॉम्बे। दूसरे दिन से जो कोई भी आता उसी के सामने वे ये मनाती कि किसी तरह बेटू रमा के पास हिल जाए तो सवा रुपए का प्रसाद चढ़ाऊँगी, मैंने प्रे कर रही से। परंतु सात दिन के बाद जब शिब्बू वापस आया तो बेटू नहीं आया। उसने बताया बहू जी ने बेटू को हिला लिया, खूब खेलता है, वहां बच्चों से दोस्ती हो गई, वहां उसका मन लग गया, अब तो तुम प्रसाद चढ़ाओ। अम्मा पथराई आंखों से, माने रोई हुई आंखों से शिब्बू को देख रही है, मानो कुछ समझ ही नहीं आ रहा। एकाएक फिर वो अपना फीलिंग छिपा कर बोली, क्या कहा, बेटू मुझे भूल गया, सच मेरी बड़ी चिंता हुई। मतलब बेटू अपनी माँ के पास रह रहा है, माने दादी को भूल गया, इसका मतलब था। तो वो हाँ मैंने कांपते हुए हाथों से शिब्बू को बोलती है, ले पेड़े लेते आप प्रसाद चढ़ाकर बांट दे। उन्होंने भर भर आ, आ, भर भर आती आंखें आंचल से पोछी, माने वो जो रो रही थी आंचल से पोछ रही थी और बोल रही थी मेरा बेटू वहां मुझे भूल गया, वाह। और असली में वो क्या मैसेज था कि बेटू वहां रह गया। और इसका इनर मीनिंग क्या है, बूढ़ी दादी को लग रहा है कि बेटू भूल गया। गाइस इसका बूढ़ी अम्मा का नाम चित्रण आ सकता है, चरित्र चित्रण क्या होगा, जीवन का एकांकीपन, अकेलापन। फिर क्या हेडिंग है, ममता की मूर्ति है, पुरानी परंपरावादी है ना, पुरानी परंपरा को फॉलो करती है, स्कूल वूल नहीं भेजी। आत्मीयता, फीलिंग्स है, भावुक हृदय, इमोशनल हृदय, करुणा, करुणा है सब पे, दया माया है। जब बोल रही थी मुझे लेकर जाना है बेटा को, तो वो जाने दी। तो यहाँ पे खत्म होता है मजबूरी का पूरा स्टोरी, और साथ में मैंने आपको बूढ़ी अम्मा का लास्ट का बोल भी दिया कि क्या क्या पॉइंट्स लिखोगे। ओके गाइस, ठीक है, thank you.